नमस्कार स्वागत है आपका इंडिया नियूस के डिजिटल प्लेटफॉर्प पर मैं हूँ आपके साथ स्वाधिसेंग क्या आपको भी दात में तेज दर्ड होता है जो बरदाश के बाहर को जाता है कहीं आपके दात में कीडा तो नहीं और है तो कैसा दिखता है ये कीडा दात में और कीडा लग जाए तो क्या फिटकरी से दात का कीडा निकाला जा सकता है ऐसे ही कई सवाल आपके भी मन में चल रहे होगी तो चलिए आज के हमारे इस वीडियो में इन सवालों के जवाब ढूंते हैं कैविटी को दातों की सडन भी कहा जाता है यह आपके मुँ में बैक्टीरिया जादा मीठे और दातों की अच्छी तरह से सपाई ना करने सहित कई कारणों से होती है कैविटी दुनिया की सबसे आम स्वास्त समस्याओं में से एक है जो हो ही जाती है यहां तक की छूटे बच्चों में भी कैविटी की समस्या देखने को मिलती है यदि कैविटी का इलाज वक्त रहते नहीं किया जाता तो ये समस्या बड़ी हो जाती है और आपके दातों की गहरी पर्तों को प्रभावित करती है। इससे दात में संक्रमण और बहुत ज़ादा दर्थ का सामना आपको करना पड़ता है। नियमित रूप से डेंटिस के पास जाना और ब्रशिंग जैसी आदती केविटी और दातों की सडन से आपकी सबसे अच्छी सुरक्षा करते हैं। चलिए आपको कुछ घरेलू उप्चार भी बताते चलते हैं जो दातों की केविटी से छुटकारा पाने में आपकी मदद कर सकते हैं। आपको बता दें कि आपको दिन में कम से कम दो बार फ्लोराइट युक्त टूथ पेस से ब्रश करना है। विशेश रूप से खाने के बाद बेट पर जाने से पहले ब्रश जरूर करें। एक्जाम के लिए नियमित रूप से अपने दात चिकित्सक के पाल जरूर जाए। आप दातों पर सिलेंड भी लगवा सकते हैं। इसे पीछे के दातों पर चबाने वाली जगाव पर लगाया जाता है। नियमित जाच से केविटी और अन्ये डेंटल कंडीशन की पहचान की जा सकती है। जितनी जल्दी आप इसकी पहचान करेंगे उतना जल्दी प्रभावी इसका इलाज होगा। यदि दर्द शुरू होने से पहले एक केविटी का इलाज किया जाता है तो बहुत जादा ट्रीटमेंट के जारूरत नहीं पड़ते हैं। केविटी का ट्रीटमेंट इस बात पर निरभर करता है कि समस्य कितनी गर्भीड है। इसके treatment में fluoride treatment, filling, crown और root canal और दातों को निकालना शामिल होता है अपने दातों की सफाई को आपको करना बहत ज़रूर या आप अपने दात को साफ रखते हैं तो आपके दात कई समस्याओं से बचे रहते हैं लेकिन वही जहां आप अपने दातों के साथ लापरवाही करते हैं तो आपको कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है इसलिए आपके कई सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिल गए होगी आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें अभी के लिए मेरे साथ तस इतना ही देखते रहें इंडिया न्यूस डिजिटल धर्नेवाब